भारत और चीन के बीच जारी गतिरोध को देखते हुए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चीनी रक्षा मंत्री वेई फेंगाही से मुलाकात की है। ये मुलाकात रूस में हुई है। इस दौरान रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारत की स्थिति स्पष्ट करते हुए चीन को कड़ा संदेश दे दिया है और दो टूक समझा दिया है कि भारत अपनी संप्रभुता से समझौता नहीं करेगा।
भारत चीन तनाव के बीच दोनों देशों ने पहली बार उच्च स्तरीय बैठक की है। ये बैठक विदेश में हुई है, जहां मास्को में शंघाई सहयोग संगठन की बैठक के इतर दोनों देशों के रक्षा मंत्रियों ने महत्वपूर्ण चर्चा की है, जिसमें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चीन के रक्षा मंत्री से दो टूक कहा है कि स्थायी शांति के लिए सेना को वापस जाना ही होगा।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मॉस्को में शंघाई सहयोग संगठन SCO की अहम बैठक में अलग से चीनी रक्षा मंत्री से मुलाकात की। चीन के रक्षा मंत्री वेई फेंघई ने SCO की अहम बैठक से इतर राजनाथ सिंह से मुलाकात का अनुरोध किया था, जिसके बाद सिंह ने वेई के साथ मॉस्को में बैठक की। ये बैठक करीब 2 घंटे 20 मिनट तक चली। चीनी रक्षा मंत्री के साथ बैठक के दौरान राजनाथ सिंह ने चीन को भारत की स्थिति से अवगत कराया और साथ ही ये भी साफ किया कि भारत हर चुनौती से निपटने के लिए तैयार है। बैठक में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने दो टूक कहा कि सीमा पर विवाद के लिए चीन पूरी तरह से जिम्मेदार है। देश की अखंडता और संप्रभुता की रक्षा के लिए हमारी सेना प्रतिबद्ध है। भारत पड़ोसी देशों के साथ सीमा को लेकर जिम्मेदार रवैया अपनाता है, लेकिन हम गैर जिम्मेदाराना गतिविधियों का माकूल जवाब देना भी जानते हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की चीन के रक्षा मंत्री से इस बैठक पर भारतीय विदेश मंत्रालय ने बयान जारी कर मुलाकात का ब्यौरा दिया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चीनी रक्षा मंत्री जनरल वेई फेंघई से कहा कि गलवान घाटी समेत line of actual control LAC पर बीते कुछ महीनों में तनाव रहा है। सीमा पर चीन का अपने सैनिकों को बढ़ाना आक्रामक बर्ताव, एग्रेसिव बिहेवियर को दिखाता है। यह द्विपक्षीय समझौते का उल्लंघन है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने यह भी कहा कि भारतीय सेनाओं ने सीमा पर हमेशा संयमित व्यवहार दर्शाया है, लेकिन यह भी सच है कि इसी दौरान हमने भारत की संप्रभुता, सोवरेनिटी और सीमाओं की रक्षा से कोई समझौता नहीं किया। दोनों पक्षों को अपने नेताओं की समझबूझ के निर्देशन में काम करना चाहिए ताकि सीमा पर शांति कायम रह सके। साथ ही दोनों पक्षों को उन चीजों में नहीं उलझना चाहिए जिससे विवाद बढ़े।
रक्षा मंत्री ने अपने काउंटर पार्ट से कहा कि चीन को जल्द ही भारत के साथ मिलकर काम करना चाहिए ताकि लद्दाख में समझौते और प्रोटोकॉल के आधार पर सभी विवादित जगहों मसलन पेंगोंग झील के इलाके से दोनों तरफ के सैनिकों का डी एस्केलेशन शुरू किया जा सके। जो मौजूदा हालात हैं उसे देखते हुए दोनों पक्षों को जिम्मेदारी दिखानी चाहिए, कोई भी ऐसा एक्शन ना ले जिससे स्थिति और तनावपूर्ण हो। रक्षा मंत्री ने चीनी पक्ष को सलाह दी कि चीन को भारत के साथ मिलकर जल्द से जल्द अपने सैनिकों को टकराव के सभी बिंदुओं, जिनमें पेंगोंग झील भी शामिल है, से पूर्ण रूप से वापस बुलाना चाहिए। रक्षा मंत्री ने कहा कि मौजूदा स्थिति का जिम्मेदारी पूर्वक संचालन किया जाना चाहिए और किसी को भी ऐसा एक्शन नहीं लेना चाहिए जिससे स्थिति और भी जटिल हो जाए और बॉर्डर के इलाकों में तनाव बढ़ जाए। इसी के साथ रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि दोनों पक्षों को कूटनीतिक और सैन्य सहयोग के जरिए LAC पर पूर्ण शांति बहाली की कोशिश करनी चाहिए और इसके लिए सैनिकों की पूरी वापसी भी होनी चाहिए।
जाहिर है LAC पर बने तनाव के बीच ये पहली बार है जब दोनों देशों के बीच उच्च स्तर पर कोई वार्ता हुई है। इससे पहले सैन्य और कूटनीतिक दौर की वार्ताओं के कई दौर चले हैं, लेकिन हालात जस के तस हैं। LAC पर गतिरोध बना हुआ है। ऐसे में ये बैठक कितनी कारगर रहेगी, इसका इंतजार बना रहेगा। कैमरामैन सुरवीर सिंह के साथ प्रदीप कुमार, टोटल न्यूज़, दिल्ली।